Hello friends, today we will solve another algebraic question. As you can see, we have two values, this and this, two values. ठीक है, अब इसके अंदर आपको ये साइन भी नजर आ रहा होगा माइनस का, तो इसके अंदर हम दो चीजें कर सकते हैं। एक ये चीज कर सकते हैं, then we can take take value on other side. ठीक है, सेकेंड थिंग हम इसको सॉल्व करने के लिए कर सकते हैं कि हम डायरेक्टली क्या करें, एलसीएम ले लें। So we have two options. ठीक है, but what I am gonna do is I am going to take this value on this side. ठीक है, यानी मैं क्या करूंगी, six two x minus five, ठीक है, अब क्या होगा, इज इक्वल टू, अब ये वाली वैल्यू उठा के, क्योंकि ये माइनस है तो उधर दूसरी साइड पे जाके ये पॉजिटिव हो गया, एक्स माइनस थ्री। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी इसको हम इसके साथ करेंगे और इसको हम इसके साथ करेंगे। सही है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सिक्स को हम मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स माइनस थ्री से, ठीक है, और इसको हम दूसरे को क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे टू एक्स माइनस फाइव से। इन वैल्यूज को मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स सिक्स एक्स ज़ा सिक्स एक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, ठीक है, फोर टू ज़ा एट एक्स और फोर फाइव ज़ा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें सिंपल करना है, हमें देखना है कि वैल्यू जो वेरिएबल के साथ है वो कौन सी बड़ी है, ये वाली बड़ी है, तो हम क्या करेंगे, इन वैल्यूज को उठा के हम इस साइड पे लेके जाएंगे। ये नहीं करेंगे कि इस वैल्यू को उठा के हम ये लेकर आएंगे, यहाँ लेकर आएंगे। क्यों? क्योंकि अगर हम इसको उठा के यहाँ लेकर आएंगे तो हमारा आंसर आएगा माइनस में। ठीक है, तो हमें उसको सॉल्व करना पड़ेगा। अगर हम क्या करेंगे, हम इसको उठा के यहाँ लेके आ जाएंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा आंसर किस में आ जाएगा, प्लस में। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, हम सिंपल करेंगे एट एक्स, इसको यहाँ प्लस है तो वहां जाके माइनस हो जाएगा, माइनस सिक्स एक्स। ठीक है, यहाँ माइनस हमारे पास है माइनस ट्वेंटी और ये वहां जाके क्या हो जाएगा, प्लस एटीन, क्योंकि यहाँ माइनस है उधर जाके प्लस हो जाएगा। अब हम इसको सिंपल सॉल्व करेंगे, एट में से सिक्स निकालेंगे तो अब आ गया हमारे पास प्लस टू एक्स, अगर वहां करते तो माइनस में आता। ठीक है, फिर हम यहाँ देखेंगे माइनस ट्वेंटी और minus minus twenty plus eighteen है तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस टू, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। अब हम इस वैल्यू को उठा के लेके चले जाएंगे इस साइड पे, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, two x is equal to two, यहाँ माइनस था तो वहां जाके हो गया प्लस। अब हमें निकालनी है एक्स की वैल्यू, तो हम क्या करेंगे, एक्स को अकेला कर देंगे, अपॉन टू कर देंगे, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, one, and this is the answer. Thank you.